गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में हम अशोक मौर्य के प्रशासनिक सुधार एवं न्याय प्रशासन के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, अशोक मौर्य का प्रारंभिक जीवन, चंद्रगुप्त मौर्य से संबंधित जानकारी, बिंदुसार, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ा है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके इन सबको देखिएगा, पढ़िएगा। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल सके, आप पढ़ सकें। ठीक है, तो चलो देखते हैं हम अशोक मौर्य का प्रशासनिक सुधार और उसकी न्याय व्यवस्था। अशोक के प्रशासनिक सुधार। एक महान विजेता एवं सफल धर्म प्रचारक होने के साथ ही साथ अशोक एक कुशल प्रशासक भी था। उसने किसी नई शासन व्यवस्था को जन्म नहीं दिया, बल्कि अशोक ने अपने पितामह चंद्रगुप्त मौर्य, जो मौर्य वंश का संस्थापक था, जिसने नंद वंश के शासक घनानंद को चंद्रगुप्त मौर्य सॉरी चाणक्य की सहायता से मारकर और मगध साम्राज्य की गद्दी हथियाई थी। तो उसके जो इसका अशोक का दादा था, पितामह था, उसके द्वारा स्थापित शासन व्यवस्था में ही आवश्यकता अनुसार परिवर्तन एवं सुधार करके उसे अपनी नीतियों के अनुकूल बना दिया था। ठीक है, अशोक ने कलिंग युद्ध के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण किया तथा उसके जीवन का मुख्य उद्देश्य धर्म का अधिकाधिक प्रचार करना था। अशोक का धर्म प्रजा के नैतिक एवं भौतिक उत्थान का माध्यम था। अशोक ने परंपरागत प्रशासनिक ढांचे में सुधार की आवश्यकता के अनुसार कुछ नए पदाधिकारियों की नियुक्ति की, जो निम्नलिखित है। तो देखिएगा कौन कौन से हैं वो पदाधिकारी। सम्राट तथा मंत्री परिषद। तो अशोक एक विस्तृत साम्राज्य का एक छत्र शासक था। उसने देवानाम् पिय की उपाधि ग्रहण की। शास्त्री के अनुसार इसका उद्देश्य पुरोहितों का समर्थन प्राप्त करना था, लेकिन रोमिला थापर का विचार है कि इस उपाधि का लक्ष्य राजा की दैवीय शक्ति को अभिव्यक्त करना तथा अपने को पुरोहितों की मध्यस्थता से दूर करना था। लेकिन अशोक के अभिलेखों में पुरोहित का उल्लेख नहीं मिलता। चंद्रगुप्त के काल में पुरोहित का पद एक महत्वपूर्ण पद था। इससे स्पष्ट होता है कि राजा अपनी प्रजा को पुत्रवत मानता था और इस प्रकार राजत्व के संबंध में उसका उसकी धारणा पितृपरक थी। वह है प्रजाहित को सर्वाधिक महत्व देता था। तो मतलब यही है कि भाई जो अशोक है वह अपनी प्रजा को अपनी संतान के समान देखता था।
अशोक अपने छठवें शिलालेख में अपनी भावना को व्यक्त करते हुए कहता है, सर्वलोक हित मेरा कर्तव्य है, ऐसा मेरा मत है। सर्वलोक से बढ़कर दूसरा काम नहीं है। मैं जो कुछ भी पराक्रम करता हूँ वह इसलिए कि भूतों के ऋण से मुक्त हो जाऊँ। ठीक है ना, जो मेरे बड़े हैं, जो मेरे बुजुर्ग हैं, उनके ऋण से मैं मुक्त हो जाऊं, मैं उनको इस लोक में सुखी बनाऊं और वे दूसरे लोक में स्वर्ग प्राप्त कर सकें। ठीक है। अशोक के अभिलेख में परीक्षा शब्द का भी उल्लेख हुआ है। वह अर्थशास्त्र की मंत्री परिषद थी। तो अर्थशास्त्र में यह है मंत्री परिषद थी और अशोक के अभिलेखों में इसका नाम परीक्षा मिलता है। बौद्ध साहित्य से पता चलता है कि अशोक का प्रधानमंत्री जो अग्रमात्य कहलाता था, राधगुप्त था। ठीक है। ऊंचे कर्मचारियों के कार्यों का निरीक्षण करने तथा उन्हें निर्देश देने का अधिकार परिषद को था। परिषद की स्थिति आधुनिक सचिवालय जैसी थी। सम्राट तथा महामात्रों के बीच प्रशासनिक निकाय का कार्य करती थी। तो सम्राट और जो महामात्र होते थे उनके बीच प्रशासनिक कार्य कौन देखता था? परिषद, जो मंत्री परिषद होती थी। ठीक है। अब देखिएगा अशोक की प्रांतीय शासन व्यवस्था कैसी थी। प्रशासन की सुविधा के लिए अशोक का विशाल साम्राज्य अनेक प्रांतों में विभाजित था। अशोक के अभिलेख में पांच प्रांतों के नाम मिलते हैं। देखिएगा ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं, पांच प्रांतों के नाम पूछ लेते हैं, इनकी राजधानी पूछ लेते हैं। तो देखिएगा उत्तरापथ राजधानी तक्षशिला, अवंतीरठ उज्जैनी, कलिंग तोसिल, दक्षिणापथ स्वर्णगिरी, प्राच्य अथवा पूर्वी प्रदेश की पाटलिपुत्र। ठीक है, उत्तरापथ, अवंतीरठ, कलिंग, दक्षिणापथ, प्राच्य अथवा पूर्वी प्रदेश, ये पांच प्रांत थे मौर्य सम्राट अशोक के। प्रांतों के अधीन जिलों के शासक होते थे जिनकी नियुक्ति सम्राट द्वारा न होकर स्वयं संबंधित प्रांत के राज्यपाल द्वारा ही की जाती थी। ठीक है, प्रांतों के अधीन जो जिल, जिलों के शासक होते थे इनकी नियुक्ति सम्राट नहीं करता था, स्वयं प्रांत का राज्यपाल ही करता था। और इस बात का उल्लेख हमें सिद्धपुर लघुशिलालेख से मिलता है। इसमें अशोक इसला के महामात्रों को सीधे आदेश न देकर दक्षिणी प्रांत के कुमार के माध्यम से ही आदेश प्रेषित करता है। अब देखिएगा प्रशासनिक अधिकारी। तो अशोक के लेखों में उसके प्रशासन के कुछ महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के नाम मिलते हैं। अशोक के तृतीय शिलालेख में तीन पदाधिकारियों के नाम मिलते हैं, युक्त, राजुक और प्रादेशिक। तो युक्त कौन होते थे? ये जिले के अधिकारी होते थे जो राजस्व वसूल करते तथा उसका लेखा जोखा रखते थे। सम्राट की संपत्ति का भी प्रबंध करते थे। उन्हें उस कार्य में धन व्यय करने का भी अधिकार था। अर्थशास्त्र में भी युक्त नामक पदाधिकारी का उल्लेख मिलता है। ठीक है, राजुक यह पदाधिकारी भूमि की पैमाइश करने के लिए अपने पास रस्सी रखते थे।
प्रादेशिक, यह मंडल का अधिकारी होता था, उसे न्याय का भी कार्य करना पड़ता था। तो अशोक के तीन पदाधिकारी कौन कौन से हैं? प्रशासनिक पदाधिकारी, युक्त, राजुक और प्रादेशिक। धम्म महामात्र, यह अशोक की अपनी कृति थे जिनकी नियुक्ति उसने अपने अभिषेक के तेरहवें वर्ष में की थी। तो धम्म महामात्र की नियुक्ति अशोक कब करता है? अप, अपने राज्याभिषेक के तेरहवें वर्ष में। उनका कार्य विभिन्न संप्रदायों के बीच सामंजस्य बनाए रखना, राजा तथा उसके परिवार के सदस्यों से धम्मदान प्राप्त करना और उसकी समुचित व्यवस्था करना होता था। अगला आता है स्त्राध्यक्ष। तो यह महिलाओं के नैतिक आचरण की देखरेख करने वाला अधिकारी होता था। लगता है कि उसका कार्य विभिन्न संप्रदायों के बीच सामंजस्य बनाए रखना, राजा तथा उसके परिवार के सदस्यों से धम्मदान प्राप्त करना और उसकी समुचित व्यवस्था करना होता था। वे यह भी देखते थे कि किसी व्यक्ति को अनावश्यक दंड अथवा यातनाएं तो नहीं दी गई हैं। ये होता था आपका स्त्राध्यक्ष। अगला अधिकारी आता है ब्रजभूमि। तो यह है गोचर भूमि, जिसे ब्रजभूमि भी कहा जाता था। बसने वाले लोगों की देखरेख करने वाला अधिकारी होता था। उसका एक कार्य सम्राट के अंतःपुर तथा महिलाओं के बीच धर्म प्रचार करना भी था। अशोक के अभिलेखों में नगर व्यवहारिक तथा अंत महामात्र नामक पदाधिकारियों का भी उल्लेख मिलता है। नगर व्यवहारिक नगर का न्यायाधीश होता था। अशोक के अभिलेखों में नगर व्यवहारिक को महामात्र कहा गया है। ठीक है, तो ये हुई मौर्य शासक अशोक की प्रशासनिक व्यवस्था। अब देखते हैं अशोक का न्याय प्रशासन कैसा था। न्याय प्रशासन के क्षेत्र में अशोक ने सर्वाधिक महत्वपूर्ण सुधार किए। धौली तथा जोगट के प्रथम पृथक शिलालेख में वह नगर व्यवहारिकों को आदेश देता है कि वे बिना उचित कारण के किसी को कैद अथवा शारीरिक यातनाएं न दें। ये बात धौली और जोगट के प्रथम पृथक शिलालेख में कही गई है। ये बातें कई बार पूछ लेते हैं ना, तो कभी ऐसा पूछ लेते हैं कि भाई ये उक्ति अशोक मौर्य के कौन से शिलालेख में, तो वो है धौली और जोगड़। वह उन्हें ईर्ष्या, क्रोध, निष्ठुरता, अविवेक, आलस्य आदि दुर्गुणों से मुक्त रहते हुए निष्पक्ष मार्ग का अनुकरण करने का उपदेश देता है। वह उन्हें याद दिलाता है कि अपने कर्तव्य का निष्ठापूर्वक पालन करने से वे स्वर्ग प्राप्त करेंगे तथा राजा के ऋण से भी मुक्त हो जाएंगे। पांचवें शिलालेख से पता चलता है कि धर्म महामात्र कैद की सजा पाए हुए व्यक्तियों का निरीक्षण करते थे। यदि उन्हें अकारण दंड मिला होता होता था तो वे मुक्त कर सकते थे। अपराधी का परिवार यदि बड़ा होता तो उसे धन देते थे अथवा यदि अपराधी अधिक वृद्ध होता था तब भी उसे स्वतंत्र करा देते थे। अशोक प्रति पांचवें वर्ष न्यायाधीशों के कार्यों की जांच के लिए महामात्रों को दौरे पर भेजा करता था। न्याय प्रशासन में एकरूपता लाने के लिए अशोक ने अपने अभिषेक के छब्बीसवें वर्ष राजकों को न्याय संबंधी मामलों में स्वतंत्र अधिकार प्रदान कर दिया था। अब वे अपने विवेक शक्ति के अनुसार अपराधी पर अभियोग लगा सकते थे तथा उसे दंडित कर सकते थे। इसके पूर्व प्रादेशिक तथा नगर व्यवहारिक भिन्न भिन्न प्रदेशों में न्याय का कार्य करते थे। इससे निर्णय संबंधी भेदभाव बना रहता था। अतः इस दोष को दूर करने के लिए राजूकों को न्याय प्रशासन के क्षेत्र में सर्वे सर्वा बना दिया गया तथा अन्य दो अधिकारियों को इससे मुक्त रखा गया। चार जो चौथा स्तंभ लेख है उसमें अशोक कहता है, मैंने उन्हें अर्थात राजूकों को न्यायिक अनुसंधान तथा दंड में स्वतंत्र कर दिया है, जिससे वे निर्भय होकर विश्वास के साथ अपना कार्य करें। वे सुख तथा दुख के मूल कारणों का पता करें तथा जनपद के लोगों एवं निष्ठावानों को प्रेरित करें ताकि यह लोक और परलोक में सुख मिल सके। इस प्रकार न्याय प्रशासन में दंड समता एवं व्यवहार समता स्थापित हो गई। अशोक ने दंड विधान को उदार बनाने का प्रयास किया। यद्यपि उसने मृत्युदंड समाप्त नहीं किया, फिर भी मृत्युदंड पाए हुए व्यक्तियों को तीन दिनों की राहत दी जाती थी ताकि वे अपने अपराधों पर पश्चाताप कर सकें तथा अपना पारलौकिक जीवन सुखमय बना सकें। इस अवधि में उनके सगे संबंधी दंड को कम कराने के लिए राजूकों के पास आवेदन भी कर सकते थे। उसने अनेक अमानवीय यात्राओं को भी बंद करवा दिया। इस प्रकार अशोक सच्चे अर्थों में जनहितैषी सम्राट था। उसने अपने साम्राज्य में प्रतिवेदक अर्थात सूचना देने वाले नियुक्त किए थे तथा उन्हें स्पष्ट आदेश दिया था कि प्रत्येक समय तथा प्रत्येक स्थान में चाहे मैं भोजन करता रहूं, अंतःपुर, शयन कक्ष, ब्रज अर्थात पशुशाला में रहूं, पालकी पर रहूं, उद्यान में रहूं, सर्वत्र जनता के कार्य की सूचना मुझे दें। मैं सर्वत्र जनता का कार्य करता हूँ। इसी प्रकार प्रथम पृथक शिलालेख में वह प्रजा के प्रति अपनी भावनाओं की अभिव्यक्ति करते हुए कहता है, सभी मनुष्य मेरी संतान हैं। जिस प्रकार मैं अपनी संतान के लिए इच्छा करता हूँ कि वे सभी इहलौकिक तथा पारलौकिक हित और सुख से संयुक्त हों, उसी प्रकार सभी मनुष्यों के लिए मेरी ये इच्छा है। गिरनार लेख से पता चलता है कि अशोक ने अपने साम्राज्य के प्रत्येक भाग में मनुष्यों तथा पशुओं के लिए अलग अलग चिकित्सालयों की स्थापना करवाई थी। जो औषधियाँ देश में प्राप्त नहीं थी उन्हें बाहर से मंगवाकर स्थापित करवाया गया।
तो इस वीडियो में हमने मौर्य सम्राट अशोक की प्रशासनिक व्यवस्था, उसकी न्याय व्यवस्था, इन सब के बारे में पढ़ा और हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।